ऑनर नेम साजिद। आज जा रही है खुशी।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो कितना प्राउड से बता रही है ना कि ऑनर नेम साजिद है। साजिद ने ऐसे कितने नाम यहाँ वहाँ कहाँ कहाँ किया है, है ना? आप लोगों को तो पता ही है। सोचो बिल्ली को नाम दे सकता है तो क्या इंसानों को नहीं दे सकता? क्या यूज़ कर रही है पिटारा तू साजिद का, क्या यूज़ कर रही है? और खुद ही आके प्रूव भी कर रही है कि देखो मैं बिल्ली को जब नाम दे सकती हूँ तो सोचो मैं किस किस को नाम दे सकती हूँ साजिद का। लक दी लानत है पिटारा तेरे ऊपर, खुद की पोल खुद ही खोलती है।
इतना प्यारा मौसम हो रहा है, मॉर्निंग के टाइम पे बारिश भी शुरू हो गई। यहाँ पर
क्या बोली, मॉर्निंग के टाइम पे प्यारा मौसम हो रहा है, मॉर्निंग के टाइम पे। अच्छा ये मॉर्निंग में उठी, मतलब सोचो ये मॉर्निंग में उठी और गोचू के साथ में सिर्फ मार्केट जाके आई और रात हो गई। इतना मतलब दो तीन घंटे का दिन होता है। पिटारा कितना झूठ बोलेंगी, शर्म कर ले पिटारा, थोड़ी सी तो शर्म कर ले, कितनी बड़ी झूठी और मक्कार औरत है तू। पिटारा का कंटेंट वाह भाई वाह, वारी वारी जाऊं पिटारा के कंटेंट पे। हवा, धूप, पंछी, मौसम, बस यही रह गया है तेरा कंटेंट। तू और गोचू दोनों सेम लग रहे हैं, अब कोई फर्क नहीं लग रहा मुझे तो दोनों में। तेरा भी एक ही कंटेंट, गोचू का भी एक ही कंटेंट। क्या कंटेंट है, वाह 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 वाह। इनको तो आना चाहिए भाई, मिलियन में व्यूज आना चाहिए, कंटेंट ही इतना भारी है।
शिफ्टिंग में हमारा सामान कौन कौन सा जाएगा नहीं जाएगा, मैंने सोचा ये टेबल नहीं जाएगी तो मैं वहाँ पर और ले लूँगी। और इसके अलावा सोफ़े का मैंने कहा कि सोफ़ा मैं साथ में लेके जाऊँगी क्योंकि इन सोफ़े के साथ हमारी कुछ यादें भी हैं। और दूसरा
तो ये वाले सोफे का ये पीछा ही नहीं छोड़ती है, पता है ना आपको, ये सोफे का ये पीछा बिल्कुल भी नहीं छोड़ती। और ये सोफ़ा कब लाया गया था मैंने आप लोगों को बताई भी थी वीडियो बना के, याद है आप लोगों को? तो ये सोफ़ा है ना बहुत ख़ास है इसके लिए, क्योंकि ये सोफ़ा इसको एजाज़ ने दिलाया है। इसके लिए ये बोलती है इससे बहुत यादें जुड़ी हुई है, बहुत यादें जुड़ी हुई है। जो जो उसकी निशानियां है ना एजाज़ की, वो सारी निशानियों से ना ये बेइंतहा मोहब्बत करती है और दिखाती भी है, जताती भी है, वीडियो में जताती है कि देखो मैं तुम्हारी चीज़ों से कितनी मोहब्बत करती हूँ, चीज़ों से मीन्स दी हुई चीज़ों से। तो पिटारा तुझे क्या लगता है कि सच नहीं पता मुझे कि ये सोफ़ा तुझे कौन दिलाया था? शर्म कर पिटारा, शर्म कर। जिनको पता है ना तो वो लोग अच्छे से जानते हैं, और तू कितनी घटिया औरत है ना वो हम लोग सोच रहे हैं, तो थोड़ी सी शर्म कर ले। कि सोचो ये अगर बोली है कि ये रेंट का घर है तो रेंट के घर में कौन छोड़ के जाता है फर्निशिंग वगैरह, फर्नीचर वगैरह कौन छोड़ के जाता है? जैसा कि अपनी माँ के रूम में गई तो वहाँ पे इसने बोली कि जो अम्मी का ड्रेसिंग टेबल है, जो अम्मी का बेड है वो हम नहीं लेके जाएंगे, जो छोटा सी बेड वहाँ पे साइड में पड़ा है वो लेके जाएंगे, और एक जो सोफ़ा पड़ा है वो लेके जाएंगे, बेड हम छोड़ देंगे। ऐसे कौन करता है, कौन छोड़ता है? मतलब अब ये क्या करेंगी, अब झूठ बोलेंगी कि मैं बेच दूंगी, क्योंकि पकड़े जाएंगी ना, अगर बेचेंगी नहीं तो पकड़े जाएंगी, जाहिर सी बात है। वरना कोई भी है ना जब रेंट वाला घर खाली करता है ना तो वहाँ पे अपने फर्नीचर नहीं छोड़ता। पिटारा यहीं से साबित होता है कि तू कितनी बड़ी झूठी है।
इसमें से सिर्फ हम ये छोटा वाला बेड लेंगे और ये अम्मी का जो बेड है ना ये साथ में हमारे नहीं जा रहा, ये इधर ही रह जाएगा। वो कोई रीज़न है बाद में बताऊंगी। तो फिलहाल
लिया आप लोगों ने क्या बोली है इसने, ये इधर ही रह जाएगा। रेंट के घर में कौन फर्नीचर छोड़ता है भाई। अब मेरा वीडियो देखने के बाद में कुछ ना कुछ बहाना जरूर करेंगी कि घर मालिक ने बोला हमें बेच के चली जाओ, या मैंने कहीं और बेच दिया है, उन लोग आके यहाँ से उठा लेंगे। तो पिटारा तेरे आगे के सारे गेम है ना बहुत अच्छे से पता है मुझे। और दूसरी बात कि ये बंदी जिसने मुहर्रम बिल्कुल भी सेलिब्रेट नहीं की, लेकिन आप लोग देखो कि दूसरे चैनल के लिए ये रोज़ जाना, कुछ ना कुछ खरीदना, लाना, दिखाना, और कहाँ से ऐसा लग रहा है कि वो कोई शूट करने के लिए इतना खर्चा कर रही है। अरे भाई तू क्यों कर रही है, क्यों तू रूम को हनीमून रूम बना रही है ना, वो सब समझ आता है पिटारा, कोई इतना बेवकूफ़ नहीं है कि तू खाली वीडियो शूट करने के लिए ये लाइट लगा वो लाइट लगा करे। अच्छा पिछली बार भी इसने इतनी सारी लैंप ली थी और वो फरी लाइट ली थी और पता नहीं क्या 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 इसने खरीदी थी, लेकिन इसने वीडियो में तो दिखाई नहीं। आप लोगों को याद है ना वीडियो कैसा बनाई, पूरा अंधेरा करके चुड़ैल बन के इसने वीडियो बनाई। इतनी सारी जो चीज़ें ली थी कहीं पे भी इसका यूज़ करते हुए नज़र नहीं आई। क्यों? क्योंकि वो ऑफ कैमरा यूज़ करती है, हनीमून रूम बना लेती है और फिर बाद में वो ऑफ कैमरा यूज़ करती है। लेकिन लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए ये फालतू फालतू के सामान उठा के लाती है। एक एक सामान छः छः आठ आठ दस दस हज़ार का उठा के ला रही है और बोलती है कि हम लोग इसके लिए फर्नीचर नहीं ले रहे हैं ना, अभी घर लिए है ना तो पैसा नहीं है, तो इसके लिए हमें फिजूल अभी खर्च नहीं कर सकती क्योंकि मेरे पास पैसा नहीं। अरे झूठी है तू एक नंबर की।
हमने बुलाया था होम शिफ्टिंग वाले जो होते हैं ना कि सारा सामान मतलब वो सारा यहाँ से उठाएंगे, सब कुछ पैक करेंगे। मतलब मेरा फर्नीचर है, अभी आपको पता है कि मैंने नया ही लिया था, बहुत इसको टाइम नहीं हुआ, और इसको अच्छे से रैप करना, पैक करना, यहाँ से उठाना, फिर हमारे नए घर में शिफ्ट करना, वहाँ पे भी सब कुछ खोल के, जैसे एसी है, सारा सामान यहाँ से खोलेंगे और सारा कुछ वहाँ पर लगा कर देंगे। और उस पर यह है कि चलो अच्छा है, पैसे थोड़े उस पर लगते हैं, लेकिन ये है कि आपका सामान सही सलामत यहाँ से जाता है और सही सलामत वहाँ पर सारा कुछ जैसे आप कहोगे किचन में सारा कुछ वैसा का वैसा बना के रख देंगे।
सारा जाहिल चट्टी औरत है एक नंबर की। याद है उस दिन मैंने ये सारी बातें अपने वीडियो में बताई थी कि ये क्या साजिश साजिश चिल्ला रही है, इस तरह से भी औरतें घर शिफ्ट करती है। तो देखो इस चिंदी चोर जाहिल औरत ने फटाफट से वो आइडिया, अरे हाँ कितना अच्छा आइडिया है, है ना, गधे को गधा मजदूरी कराने से बेटर है थोड़ा सी पैसा दे देंगे और मैं तो हूँ ही काम चोर। और ये नजमा दल्ली हो गई और वो लंबे मुंह का कौन है इसका ऋतिक रोशन वो हो गया, उन लोग को बुलाना भी नहीं पड़ेगा, घर में सामान टूट फूट भी नहीं होगा, चोरी भी नहीं होगा। ये सोच के इसने फटाफट से मेरे वीडियो में से आइडिया चुराई और इसने ये काम कर ली। जब पिटारा यही करना था तो रोना धोना क्यों डाल के रखी थी, साजिद आएगा तो उन लोग खोलेंगे तो उन लोग ले जाएंगे तो उन लोग शिफ्टिंग करेंगे।
मोटी संडी, यही काम तो पहले भी कर सकती थी ना, तो ये साजिद को बुलाने का बहाना था या जाहिल औरत को ये सारी कुछ दुनिया का पता ही नहीं है। समझती है एक गधा है वो साजिद नाम का, उसी को बस गधे की तरह लुढ़ाते रहो इधर से उधर, उधर से उधर। जाहिल औरत कहीं की। इतना को मतलब अजीब तरीके से बता रही है, लोग आएंगे पैक करेंगे, वहाँ शिफ्ट करेंगे, थोड़े पैसे जाएंगे लेकिन हो जाएगा। तो ये सारा कुछ तुझे अगर पहले से पता होता ना तो तू पहले ही करवा लेती। अब मेरे वीडियो से सुन के तू ये करवा रही है और बता रही है सबको ऐसे जैसे तेरे को ये सब कुछ पहले से पता था। एक नंबर तो तुम लोग जाहिल लोग हो, ये सारी बातें तो तुम लोगों को पता ही नहीं है कि ये भी होता है। बस गधे बने हैं दो चार, उनको गधा मदौरी देती हो, गधा मदौरी करवाते रहती हो। लख दी लानत है पिटारा तेरे ऊपर। दूसरों का सुन के वो चीज को फॉलो करती हो और क्रेडिट ऐसे लेती हो कि जैसे तुमको सब पता था। अगर तुमको पता होता ना इस चीज का तो जिसे पिछले तुमने दो तीन घर चेंज किए ना, तो वो टाइम पे बच्चों से और वो गोचू से तो सामान इधर उधर नहीं करवाती। वो टाइम पे भी अच्छी खासी तू रीच थी, तो वही टाइम पे तू इनको बुक करके ना घर शिफ्ट करवा देती। तो जाहिलियत तेरे अंदर कितनी है वो मैंने proof दे दी, और तू कितनी समझदार है ना वो proof देने की जरूरत नहीं है, वो हम लोगों को पता है। बोल के फिर ये ना मेरा नवा फर्नीचर है तो लोग अच्छे से रैप करेंगे। अरे तेरा नवा फर्नीचर है तो फर्नीचर कांच का थोड़ी है जो तू फर्नीचर की वजह से उनको बुक कर रही है। जाहिल औरत, तुझे पता ही नहीं था कि ऐसे भी शिफ्टिंग हो सकती है, समझी? फर्नीचर का बहाना मत दे।
टेबल चाहिए था, मैं सारे लैंप ले रही थी। तो शूट में ऐसा होता है कि हम अगर कॉर्नर में रखते हैं ना तो दिखेगा नहीं, साइड पे भी रखें दिखेगा नहीं, तो टेबल पे रखेंगे ना तो वो लाइट दिखेगी प्रॉपर वीडियो में।
अच्छा, कॉर्नर पे रखेंगे तो भी नहीं दिखेगा, साइड में रखेंगे तो भी नहीं दिखेगा, टेबल पे रहेगा तो ही दिखेगा। अच्छा पिटारा, बड़ा अच्छा बोली तूने भाई। तू कैमरा जहाँ ले जाएंगी चीजें दिखेंगी। लेना है, फिजूल खर्चा करना है, पैसों को आग लगाना है, लगा, वैसे भी लगा ही रही है तू। ये फालतू के एक्सक्यूज देना, फिटे मुंह तेरे। ये सारा कुछ तू अपने से सजाने के लिए खरीद रही है ना कि वीडियो के लिए। बेशरम औरत।
करना पड़ेगा क्योंकि अम्मी के साथ जो मैंने करना है ना वो मॉर्निंग वाला शूट है, अभी शाम हो रही है।
अम्मी से झूठ बुलवा ली, अम्मी को नचा के मुजरा करवा ली, अम्मी से पूरे घर का काम करवा ली, अम्मी से जो नहीं बन पड़ा वो इसने करवा ली। अभी अम्मी से शूट करवाएंगी, बताओ कितना गिरेंगी ये, क्या क्या करवाएंगी अपनी माँ से, समझ के बाहर है। पिटारा थोड़ी सी शर्म कर ले। और इसकी माँ को देखो, उसको भी शर्म नाम की चीज नहीं है ना। सलमा के इधर एक वीडियो में आने को तैयार नहीं हुई वो औरत, अपनी आवाज तक के वीडियो में डालने को उसने बिल्कुल इजाजत नहीं दी। यहाँ पे देखो शूट करेंगी वो, देखो कितनी इन लोग गिरे हुए हैं ना दोनों माँ बेटी। इन लोगों को ना सलमा की हाय लगेंगी, इन लोग ना कहीं के नहीं रहेंगे, देख लेना।
तो देखा था ना आपने वो जो शुरू की क्लिप में ये कह रही थी सुबह सुबह कितना अच्छा मौसम है, उसके बाद में क्या की, खाली सोफा दिखाई और रूम दिखाई, उसके बाद में गोंचू के साथ में मार्केट निकल गई, क्योंकि सुबह सुबह ही तो बिल्ली को लेके बच्चे गए थे ना बाहर तैयबा, और वहां से आते ही फिर ये बाहर निकल गई और फिर डायरेक्ट शाम हो गई। उसके बीच में कहाँ थी पिटारा, सुबह सुबह तू निकली थी, डायरेक्ट शाम हो गई, तो बीच में कहाँ मुंह काला करने गई थी? और उसका proof भी दूंगी आगे कि ये मुंह काला करके आई है, देखना।
मेरा गुड्डा है तू मेरा जानू है।
तो ये बेबी सोना जादू टोना किसको बोलती है ना, वो सब पता है। बच्चों की तरफ कैमरा करके बोलने की जरूरत नहीं है पिटारा, और ये भी जताने की जरूरत नहीं है कि तू आयत को और मुस्तफ़ा के जितना ही तैयबा को भी प्यार करती है, वो दिखता है वीडियो में, ठीक है। उन लोगों को प्यार करती है ना, उन लोगों के मुंह की स्माइल आके चिपक जाना, और उन लोगों को मतलब आदत है तू उन लोगों को ऐसे प्यार से बोलती है, उनको प्यार करती है, उनके मुंह से नजर आता है। और जब तू तैयबा के तरफ ऐसे कैमरा करके बोलती है ना तो वो अनकंफर्टेबल हो जाती है, ऐसा लगता है जैसे उसको आदत नहीं है, पता नहीं तू क्यों बोल रही है इसको। तो ये सारी है ना छिचोरापना करना तो तू बंद ही कर दे, फेक औरत, फ्रॉड औरत। बोल रही है मैं मेरे स- चारों बच्चों को ना इसी तरह से नाम रखी हूँ, इसी तरह से बुलाती हूँ। तू बच्चों को नहीं तो किसको बुलाती है ना, किसको ये हिंट देती रहती है, मुझे अच्छे से पता है। तो ज्यादा है ना ये सारी चीजें करके ना चू बनाने की जरूरत नहीं है।
आम खाए तो मेरी लिपस्टिक चली गई। मैंने आम रास्ते से खरीदी और मैंने मुझे भूख लग रही थी, मैंने ऐसे खाना शुरू कर दिया।
तो देखा आप लोगों ने इसके होठ देख रहे हो, देख लिया ना कहाँ मुंह काला करिए क्या करिए, पता चल गया कि इसने जरूर करके आई है मुंह काला। और रात रात भर जागती है, दिन दिन भर सोती है, शाम को उठती है, बोलती है सुबह का मौसम कितना सुहाना है ना, वो तो बादल आए हुए हैं ना इसके लिए अंधेरा दिख रहा है, वरना मौसम तो सुबह का ही है सुहाना मौसम। अरे बस कर दे पिटारा। और ये छिचोरापना अधेड़ हो गई है तेरी उम्र देख, ये सब छिचोरापना जा ही नहीं रहा तेरे से। आम खाई ना तो लिपस्टिक निकल गई, इसीलिए ये लिपस्टिक ना कभी भी बिना लिपस्टिक के ये सामने नहीं आती है, क्योंकि बीच में है ना ये थोड़े दिन तक के ना बिना लिपस्टिक के आ जाती थी। मैं इसके रोज होठों के ऊपर ना नोटिस करती थी और पब्लिक को दिखाती थी। इसके लिए इसने क्या करी ना कि बिना लिपस्टिक के कैमरे पे आना ही बंद कर दी, और आज इतने दिनों के बाद में ये बिना लिपस्टिक के आई है और फिर से पकड़ी गई है। आप लोग खुद बताओ कि आप लोगों के होठ ऐसे इस तरह से रोज रोज जख्मी रहते हैं, और यही जख्मी होठ इसने वो टाइम पे दिखाई थी भाई असगर आया था तब, तोबा तोबा। और फिर ये दुबई जा रही थी ना तभी भी सेम, हाँ दुबई जाने के ही टाइम पे मैं बहुत नोटिस करती थी इसके होठों को। यही राज है जिसके वजह से ना ये लिपस्टिक लगाए बिना रह ही नहीं सकती है, क्योंकि सबको ना सबूत मिल जाते हैं ना इसके गंदे काम करने का। घटिया औरत।
अभी देखना यहाँ से भागते हुए आएगी, ये आ गई। आपके पापा नीचे बुला रहे हैं, सामान है, जाओ उठा लो।
तो दोनों मियाँ बीवी कितने काम चोर है ना, कितने काम चोर हो गई है ये कि तैयबा इतना वजन सामान, वो जो लैंप था आप लोगों ने देखा था ना कितना बड़ा था वो लैंप, वो तैयबा उठा के लेके जा रही है और बाकी का सामान उठाने के लिए इसने मुस्तफ़ा को भेजी और खुद खाली मोबाइल लेके नाच रही है गेंडा। मतलब इन लोग क्या बच्चों से भी तू ये सब बच्चों की अच्छी एजुकेशन के लिए, बच्चों के लिए कुछ अच्छा तो तू कर नहीं रही है। हाँ स्कूल चालू हो गई है, सब कुछ हो गया है, लेकिन तुम्हारे घर में तो ना कोई स्कूल का लेना देना, ना कोई एजुकेशन की बातें, ना कोई अच्छे बच्चों के फ्यूचर का कोई आ, तुम लोग बातें करते हो। हाँ नौकर कैसे बना के रखना है, काम कैसे करवाना है, खुद कैसे फैलना है, वो तू बराबर बताती है। शर्म कर पिटारा, शर्म कर ले। रिजल्ट को लेके तो इतना ड्रामा की है, इतना ड्रामा, अरे बाप रे बाप, ऐसा लग रहा था जैसे पूरे खानदान में एक पहला बच्चा है जो रिजल्ट लाया है। जाहिर सी बात है तैयबा का भी आया होगा, मुस्तफ़ा का भी आया होगा। अब मेरे वीडियो के बाद में ज़रूर शो करेंगी, ड्रामा करके दिखाएंगी। और इतनी इसको मतलब चाट रही थी जैसे लग रहा था उसको नहीं चाट रही है, किसी और को बता रही है कि देखो मैं बहुत ध्यान दे रही हूँ, बहुत अच्छा रिजल्ट आया है और टीचर ने बोली है कि इसको आगे बढ़ने दो, ये करो वो करो, तो भाई मैं आगे बढ़ा रही हूँ तो नोट की गड्डी थोड़ी और मोटी कर देना। पिटारा तू ये क्या ड्रामे करती है ना, ये सब समझ आता है। सिर्फ और सिर्फ इतने छोटी वाली की बात की है। गोचू के अंदर थोड़ी सी इंसानियत थी, उसने तैयबा की भी बात किया, मुस्तफ़ा की भी किया कि नहीं वो भी अच्छे हैं, पढ़ाई में बहुत ध्यान देते हैं, उनको भी अल्लाह आगे बढ़ाए, ऐसी सब ब्लेसिंग दिया उसने। लेकिन ये औरत बहुत ज़्यादा घटिया औरत है, ये सिर्फ और सिर्फ पैसे की भूखी औरत।
स्पोर्ट में हिस्सा लिया था, स्पोर्ट का ये।
और ये स्पोर्ट्स, हाँ ये एक स्पोर्ट्स है और एक जो है।
और इतनी ज़्यादा ये जाहिल औरत है, इतनी कामचोर है कि बच्चे ने काय में हिस्सा लिया था वो भी इसको नहीं पता है। बताओ, ये पूछ रही है कि स्पोर्ट में हिस्सा लिया था, डांसिंग में लिया था, सिंगिंग में लिया था। माँ होके इसको नहीं पता कि बच्चे ने हिस्सा किस चीज़ में लिया था, किस चीज़ में इसको प्राइज़ मिला है, किस चीज़ में नंबर मिले हैं। सोचो ऐसी माँ देखी है आप लोगों ने? आप लोगों को अपने बच्चों का नहीं पता कि उसमें उसने काय में हिस्सा लिया, किस चीज़ में उसने हिस्सा लिया। सोचो आप लोग खुद ही कि ये कितनी अय्याश औरत है। कौन इसके बच्चों का ध्यान रखता है? ये बोलती है मुझे बच्चों का ध्यान रखना होता है, तो ये अगर ये ध्यान रखती ना बच्चों का तो इसको पता होता। हैरत से पूछ रही है मुस्तफ़ा से इस चीज़ में हिस्सा लिया था, तो मुस्तफ़ा कंफर्म करके बता रहा है कि हाँ इसमें हिस्सा लिया था। लानत है पिटारा तेरे ऊपर।
और ये नींद तो ये तो सो रहे हैं, मोबाइल देखते देखते ही सो जाएंगे। अभी लाइट ऑफ कर देती हूँ और इनको सोने देते हैं।
लाइट ऑफ कर दी, उन लोगों को सोने दी, फिर खुद गई वो रूम में साफ सफाई करी, पूरा रूम है ना हनीमून रूम बनाई, उसके बाद में ब्लॉग खत्म कर दी। आगे का फिर आप समझदार हो, समझ जाओ। फिर दूसरे दिन कटे पटे होठ और पता नहीं कहाँ कहाँ पे निशान, वो पब्लिक खुद देख लेती है। पिटारा तेरे को तो ऐसा लगता है ना कि अब ऑडियंस है ना बेवकूफ़ की बेवकूफ़ी है, तो अब ऑडियंस है ना बहुत समझदार हो गई है, उनको समझ आ गया है तेरे सारे गंदे काम।
अच्छा पिटारा जी जो काम कर कर के कर कर के दिखा रही है, तो जबकि देखोगे ना तो पिछली बार जब इसने घर साफ की थी ना तो दुनिया भर का कूड़ा निकला था, जो कि मुझे नहीं लगता है कि जिसमें हम रह रहे हैं उसमें इतना कूड़ा निकलता है, क्योंकि जाहिर सी बात है इंसान रोज़ झाड़ू पोछा करता है, कोने कोने से झाड़ू मारता है, तो जितना कूड़ा इसने निकाली थी उतना कूड़ा मुझे नहीं लगता निकलना चाहिए। लेकिन अब इसके घर में फारूक की बेटियां हैं, इसकी माँ है, तो देखो कूड़ा बिल्कुल नहीं निकला। क्यों? क्योंकि इन लोग ने पहले से ही सब साफ सफाई रखे है, लेकिन इसको दिखावा भी तो करना है ना कि मैं काम करती हूँ, क्योंकि काम तो ये एक भी नहीं करती, तो ये सारा कुछ करके दिखावा कर रही है कि मैं खुद काम कर रही हूँ। पिटारा पहले से ही उन लोगों ने सारा साफ सफाई करके रखे थे, तो ये ड्रामा है ना तू बंद कर। बाकी ये झटक झटक के जो तू धूल निकाल रही है तो कैमरे में आने वाला था क्या, या किस लिए निकाल रही है वो बताने की कोशिश कर रही है कि देखो मैंने सोफे में से धूल निकाल दी हूँ, आओ लेट जाओ इसके ऊपर और नाक की तरह लोटो, जैसे समझती है कि हमें तो कुछ पता ही नहीं है। तो संडी जैसे अभी काम करने का ड्रामा कर रही थी ना, वैसे है ना रोज करो, पूरे घर का काम करो। जिम में जो तुम पैसे लेने जाती थी ना, वो काम इससे बेहतर है कि जिम में जाके ड्रामा करने की बजाय अपने घर में काम करो मोटी, तुम्हारा वजन वैसे ही कम हो जाएगा।
मेरे पास सिर्फ इतनी थी जो कि मैंने इसके अंदर रख दी, अभी बाकी की लाइट जाऊंगी लूँगी।
मुझे तो लगता है कि इसको ना मुंह काला करने जाने के लिए ना बहाने चाहिए रहते हैं। आप लोग देख रहे होंगे जब से गोचू आया है ये कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ लेने के बहाने रोज जाती है और खुद ही बताती है ना कि मैं सुबह से जाती हूँ और ये रात को घर में घुसती है। इससे ही आप लोग समझ जाओ कि ये चीज़ें लेने जाती है या ये घर से निकलने का बहाना चाहिए रहता है। और कितनी इसके पैर में बोलते हैं ना वो भिंगरी लगी हुई है कि इसके पैर घर में टिकते ही नहीं है। घर में आके इतना अनजान बन के पूछती है क्या बनाया, कौन कौन खाना खा लिया। कोई भी औरत ये सवाल कभी करेंगी? औरत को घर गृहस्थी का ही नहीं पता। कमाल है नहीं।
और बाकी जिसने अभी तक हमारे सितारा के आसमान को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको जाके ज़रूर सब्सक्राइब करें, वहाँ पर बहुत ही।
बेहुदा और डरावनी डरावनी वीडियो आती है, तो आप अपने बच्चों से दूर रखें, औरतों से दूर रखें और मर्दों से भी दूर रखें, वरना सब बिगड़ जाएंगे। सब जने सीख जाएंगे कि किसी से बात मनवाने के लिए हाथ की नसें कैसे काटनी है और कैसे मेकअप करके डराना है घर वालों को, कैसे साइकोपना करके डराना है, समझ गए। तो बिल्कुल भी इसके वाले चैनल को तो बिल्कुल भी मत देखा करें। ये बोल पिटारा आगे ये बोल। बाकी भिखमंगी तू तो बड़ा एटीट्यूड दिखा रही थी कि तेरे से सब जने कमा रहे हैं खा रहे हैं, तेरे बिना तो उनके घर में रोटी नहीं थी, भूखे मर रहे थे। हाँ अभी तेरे एक लाख इतनी मुश्किल से हुए। देखो जरा मिलियन वाली के दूसरे चैनल पे लाख ही इतनी मुश्किल से हुए हैं। सोचो आप लोग कितनी बड़ी व्लॉगर है ना ये, और भीख मांगी एक लाख के लिए वन मिलियन के लिए भीख मांग मांग के मांग मांग के थक गई, तो अब दूसरे चैनल की भीख मांगने बैठ गई। क्या दिन आ गए पिटारा तेरे। वैसे सही है, सही हो रहा है इसके साथ में। बोलते हैं ना, जैसी नीयत वैसी बरकत। तो तुम्हारी नीयत के हिसाब से तुम्हारे जो तुमने बिठाई हुई है ना, तो वो लोग तुम्हें बहुत अच्छे से डुबा रहे हैं। और शाउट आउट दो और बोलो कि ये लोग तो मेरे साथ है, ये लोगों ने तो मुझे बहुत सपोर्ट किया है। शाउट आउट दो, बुला बुला के दो, बहुत सही हो रहा है तुम्हारे साथ। खैर चले, इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।